तो आज की वीडियो में मैं बताऊंगा आपको कि यहाँ पर जो आपको पोर्टल टोकन्स देखने के लिए मिल रहे हैं उनका यूज क्या है, उनको कैसे यूज करना है। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो पोर्टल चार्ज नाम है इन टोकन्स का और इनका यूज बहुत लोग पूछ रहे हैं कैसे करना है। हमें बहुत सारे कमेंट आए तो इसके ऊपर ये वीडियो बनानी पड़ रही है। तो आज की इस वीडियो में मैं यही बात करूंगा कि इनको यूज कैसे करना है और इनका वर्क क्या है, इनका काम क्या है, आखिर ये किस काम आएंगे और इनसे आप लोगों को क्या मिलेगा। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर चार टाइप के टोकन्स दिए हुए हैं। मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, नहीं तो आपको कुछ समझ में नहीं आने वाला है। यहाँ पर चार टाइप्स के टोकन दिए हुए हैं। यहाँ पर एक मास्टर है, एक नाइटमेयर है और उसके बाद यहाँ पर क्रिस्टल टोकन है और पोर्टल चार्ज है। अब ये चार टोकन है और इनको जितना ज़्यादा आप कलेक्ट करोगे उतना ज़्यादा ये जो आपको सर्कल दिख रहा है यहाँ पर मिशन समरी, यहाँ पर जो मिशन समरी के नीचे आपको ये सर्कल दिख रहा है ये पूरा यहाँ पर भर जाना चाहिए। और ये टोकन जितने ज़्यादा आप कलेक्ट करोगे उतने ही जल्दी ये सर्कल आपका भर जाएगा और इन्हीं सर्कल को भरने में ये टोकन जो है यहाँ पर वर्क करने वाला है। मतलब इसका यूज यहाँ भी है और इसका यूज आगे भी होना है, लेकिन सबसे पहले इसका यूज यहीं पे होगा portal charge token का, कि ये पूरा सर्कल जितना ज़्यादा आप कलेक्ट करोगे उतनी जल्दी ये पूरा सर्कल यहाँ पर भर जाएगा। तो यहाँ पर पोर्टल चार्ज ही नहीं, पूरे सारे जितने टोकन हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा कलेक्ट करना है। और अब इसका मैं बताता हूँ यूज कहाँ पे आने वाला। तो ये यहाँ पर आप ग्लोबल प्रोग्रेस यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर ये देख सकते हो, यहाँ पर लिखा हुआ है साफ साफ Chrono has a special gift for you when portal charge to hundred percent. वही पोर्टल है, उसको चार्ज करना है हंड्रेड परसेंट, उसमें ये टोकन काम आने वाले हैं। और इसके नीचे लिखा हुआ है advance Bunty will also be unlocked at hundred percent. तो यहाँ पर आपको ये जो पोर्टल टोकन है इनको आप जितना ज़्यादा कलेक्ट करोगे उतनी जल्दी ये जो आपका पोर्टल है वो चार्ज हो जाएगा। और सारे टोकन आप कलेक्ट करो, जल्दी जल्दी पोर्टल को चार्ज करो। चार्ज करने के बाद आपको यहाँ पर एडवांस बंटी जो यहाँ पर आपको मिल रहा है, जो यहाँ पर बंडल मिल रहा है फीमेल का, वो भी उसी से ही अनलॉक होगा। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो हमारी ये नॉर्मल बंटी है और उसके बाद यहाँ पर जैसे हम स्विच करते हैं तो यहाँ पर ये एडवांस बंटी है, ये तब तक यहाँ पर स्पिन नहीं होगा, तब तक यहाँ पर ये वाले जो टोकन है क्रिस्टल वाले तब तक यूज नहीं कर सकते हम लोग, इसमें तब तक यूज नहीं कर सकते जब तक हमारा जो पोर्टल है वो हंड्रेड परसेंट चार्ज नहीं हो जाता। तो इसके लिए हमें वो टोकन भी कलेक्ट करने हैं और सारे टोकन कलेक्ट करने हैं। अब आगे की बात रही कि उनका और कहाँ यूज आना है, तो उनका यूज और कहीं अभी नहीं है, लेकिन हाँ हो सकता है कि आगे आने वाले इवेंट्स में इन्हीं में से कोई इवेंट अभी जो खुले नहीं है उन्हीं में से कुछ इवेंट खुले और उनमें इनका यूज हो। तो सबसे पहले आपको यही काम करना है कि आपको ये टोकन जो है वो कलेक्ट करने हैं बस, और कलेक्ट करके अपने पास रखे रहना है। जैसे ही कोई इवेंट आगे आता है उसमें आपको क्या करना है कि उनको यूज करना पड़ सकता है, तो आप वहाँ पर यूज कर लीजिएगा। तो अगर अभी भी आपको पूरी बात मेरी समझ में नहीं आई तो फिर से एक बार बता देता हूं मैं, जो ये टोकन आपको मैं बता रहा हूं, जो portal charge token है, इनको आपको कलेक्ट करना है और पोर्टल चार्ज करने के लिए फिर उसके बाद इन्हीं टोकन से हो सकता है आगे कुछ रिवॉर्ड मिले, लेकिन अभी तक कुछ भी रिवील नहीं हुआ कि हमें उनसे क्या मिलने वाला है या क्या मिलेगा। तो अभी तक तो इनका यूज इतना ही था, अगर इनका यूज और कुछ आगे निकल के आता है तो मैं उस टॉपिक पर वीडियो बना दूंगा और आप लोगों को वहाँ पर बता दूंगा।
और मैं दिल से thanks बोलना चाहता हूँ आप सब लोगों को जिन लोगों ने मुझे सपोर्ट किया और मेरा एक लाख सब्सक्राइबर यहाँ पर कंप्लीट कराई, एक लाख की फैमिली यहाँ पर कंप्लीट कराई। तो यार thank you यार सबको दिल से। तो फिर आप हमें ये बताओ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो यार भाई वीडियो को लाइक कर दो। चैनल पर पहली बार आए हो तो यार भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कर दो, जिससे हमारी आगे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। तो फिर मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो में और किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.